गुद मॉर्णिंग आज मैं आप सबके बीश इस पेरिकल ट्रेंगल के एजांपल स्टार्ट कर रहा हूँ आज से जिसमें पहला एजांपल है आपका ये कर रहा है कि यदि एंगल ए और साइड ए आपसमें बराबर हैं तो हमको प्रूब करना है कि जो एंगल भी और साइड बी है और एंगल सी और साइड सी है ये भी आपसमें एकवल होंगे या सप्रिमेंटल होंगे यह हमको प्रूब करना है देखिए यहां पर दिया हुआ है आपको इसका सल्यूसन लिखेंगे कि सिंस ए एकवल टू एज साइड ए है तो यहां से अगर हम यहां साइड लगा द ए में साइड ए से हम डिवाइड कर देते हैं यहां वन आया यहां एक कंडिशन मिला हमें साइड एवाई साइड साइड एकवल टू वन फिर देखिए आप जानते हैं सिंस वी नौ डैट आप जानते हैं कि डैट साइड एवाई साइड साइड एकवल टू होता है साइड ए by sine side B equal to होता है sine angle C by sine side C ये इसमें ये जो है आपका sine angle A by sine side A उसका value 1 रख दिये तो 1 बराबर आया sine angle B by sine side में B और sine angle C by sine में side में C यह एक condition हमको मिल गया अब यहां से 1st और 2nd condition को हम आपस में लेते हैं अब देखिए हमने क्या क्या लिखा इसको 1st condition क्या है आपका तो 1 equal to sine B by sine small B आप लिए 1 equal to sine angle B by sine में side B तो यहां से cross multiply किये तो sine B equal to निकल गया sine side में B अब यह यहां से क्या मिला आपको यहां से या तो आप लोगे दोनो sine हट गया आपका जो एंगल और यह भी बराबर हुआ यह फिर एक condition फिर आप परहे हो इसको अगर लिखना चाहो कि side pi minus B इस दोनों से इस दोनों से मिल गया हमें B equal to pi minus B यह दोनों value आपका यह जो angle B और side B है वो आप उसमें क्या है equal है या supplementar है ऐसे ही लेंगे हम यह one पहला condition और तीसरा condition को लिए आप उसमें same यह आगया आपका one equal to also also यह लिए हम one equal to sine angle C by sine side में C इसको भी cross किये तो sine angle C equal to sine side C यहां से यहा sine C को आप लिखना चाहोगे तो pi minus C भी लिखोगे आप तो यहां से C का value या तो इस angle A angle C का value या तो side में C होगा या angle C का value यह pi minus angle C हुआ side में C हुआ यह तो यह दोनों condition का प्राप्तुबा यह दोनों condition प्राप्तुबा जब आपका क्या हूँ यह angle A और side A बराबर हो कहां पर किसी spherical triangle में इस प्रकार एक example आप देखे फिर next video में हैं एक और important example लेकर हमाएंगे बाई